नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों मैं मोनिका आप सबका हमारी चेनल में स्वागत करती हूँ और आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज नीचे दिये गए लाल कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए और हमारा चेनल चल्दी से सब्सक्राइब आज हम इस वीडियो में वूलन की जो केप होती है वूलन से बनी हुई उसमें जो टेक्स्चर होते है उसकी शेडिंग हमें बहुती आसान तरीके से कैसे करनी है वो हम सीखेगे आप ये वीडियो पूरा जरूर देखना ये बहुती टॉफ नहीं एकदम इजी है आप देख दो आपको भी लगेगा कि नहीं ये केप तो इजी है आप वीडियो में देख सकते हैं कि ये एक नीटेड केप है मतलब है ये बूलन से बनी हुई एक टोपी है जो स्पेशल गल्स की होती है उसके जो नीटिंग की जो टेक्स्चर है वो उसके शेडिंग हमें किस तरह से बनाने है आसान तरीके से तो आप ये वीडियो में ज़रूर देखिएगा तुरूर भी तुरूर जो डूइंग शीखना श्टार्ट कर रहे हैं जो बहुत ज्यादा नहीं चांते गांच चांते हैं तो उसको ये चीत्र देख कर एसा लगता है कि ये तो बहुत आप्याश्ण मतलब बहुत टॉफ है हम उसको केसे कर पाएंगे तो इसलिए मैंने ये स्पेशिल वीडियो अलग से बनाया है टेक्स्चर के उपर के इतना जीतना आपको टॉफ लगता है इतना होता नहीं है बस आपको शान्ती से और धीरे से आपको उसमें स्केच करना है आप ये वीडियो देख सकते हैं इसमें इतना मतलब इतना टॉफ नहीं है बस हम शान्ती से वर्क करेगे हमें बस शान्ती से ये टेक्स्चर बनाना है जो उसकी निटिंग है मैंने आप देख सकते हैं कि मैंने वन बाइवन जो निटिंग है जो उसके जो वो केप जो गुंते है ना तो उसमें जो टेक्स्चर बनता है ना वो मैंने कैसे वन बाइवन बनाया है वो भी आप देखना एकदम इजी है बस आपको शान्ती से बनान है कोई जल्द बाजी नहीं कर नहीं है यह एकदम इज़ी है मैंने यह केप पर एक यह अलग से वीडियो बनाई है मुझे लगा कि आप कोई यह वीडियो बहुत ही हेलपफुल होगी यह पूरे चित्र का वीडियो हम कल अपलोड करतेगे अभी बस मैं चाती है को आप शान्ती से यह केप ही सीखे और इस तरीके के जो स्केश होते है वो हमें शान्ती से ही करने चाहिए कोई जल्द बाजी नहीं करनी चाहिए इजी तो होता है पर हम चल्द बाजी कर देते हैं तो बिगर चाता है तो पेले मैंने बस यह केप ही बनाई और इसका ही वीडियो बनाया है आप अच्छे से धियान से देखना अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो प्लीज हमें कमेंट करेगा और आप हमें इंस्ट्राग्राम में भी फोलो कर सकते हैं उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्चन में दी हैं आप हमें मेसेज भी कर सकते हैं और मेरे प्यारे दोस्तों प्लीज इस वीडियो को लाइक चल्दी से कर दीजिए और यह आपको वीडियो कैसा लगता है प्लीज हमें कमेंट जरूर करेगा क्योंकि आपके कमेंट से आपके लाइक से हमें बहुत ही सपोर्ट मिलता है अमें बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही प्रत्साहित होते हैं कुछ अच्छा बनाने के लिए तो प्लीज कमेंट और लाइक करना तो बिल्कुल भी मत बुरिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा नहीं लगा है, कुछ मिश्टेक लग रही है तो प्लीज वो भी हमें कमेंट करके बताईए, ताकि हम भी समझे अगर आप बोलेगे ही नहीं तो हमको पता भी कैसे चलेगा तो प्लीज जो भी कमेंट है, प्लीज हमें कमेंट जरूर करिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share करतीजी जल्दी से जो भी आपके दोस्ते जो ट्रोईंग सीखना चाहते हूं जो इजी तरीके से कुछ बनाना चाहते हूं, जो सीखना चाहते हूं उसके साथ ये वीडियो ज़रूर share कर दीजेगा I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगे आपको helpful हो और प्लीज अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हो ना तो प्लीज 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 दोस्त हमारे इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और हमारी चैनल को सब्सक्राइब चरूर कर दीजिए क्योंकि हम इस चैनल पे आपके लिए एसे ही आर्ट और क्राफ्ट के वीडियो लाते रहेगे दोस्तो अब हम चलते हैं आप अपना और अपने परिवर का और दोस्तों का ख्याल रखना और हमारे वीडियो देखते रहना हम फिर मिलेगे नए वीडियो के साथ और ये वीडियो प्लीज पूरा जरू देखिएगा और आप सभी प्यारे दोस्तों का ये वीडियो देखने के लिए मैं दिल से धनियवाद करती हूँ दोस्तों अपना ख्याल रखना हम प्याल भ्लीज प्यारे दोस्तों झाल झाल झाल